Hello guys, once again welcome back to our channel Jupiter classes. So guys, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फीमेल supervisor की फ्री क्लासेस के अगले लेसन में Indian national freedom Indian freedom struggle हम कवर कर रहे हैं। तो MCQs of Indian National Congress हमने टॉपिक कवर किया था इंडियन नेशनल कांग्रेस वाला, ठीक है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है जाकर वो वीडियो देख लेना, उसके बाद इस वीडियो को देखना, क्योंकि यहाँ पर MCQs होंगे और हमने वो पढ़े होंगे कल की वीडियो में, ठीक है। तो गाइस इस वीडियो को प्रेजेंट कर रहा हूँ मैं यहाँ पर रोहित। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक बात बता दूँ, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि यहाँ पर आपकी फ्री क्लासेस चल रही हैं आपके JKSSB supervisor के लिए, ठीक है। इसको प्रेजेंट कर रहा हूँ गाइज मैं यहाँ पर रोहित। तो अगर आपको मॉक टेस्ट की ज़रूरत, अगर आप चाहते हैं कि आपको मॉक टेस्ट मिले वो भी फ्री मिले, ठीक है, तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कीजिए। और अगर चाहते हैं आपको कुछ पेड चीज़ें भी मिले, ठीक है, जैसे कि आपकी ई बुक्स हो गई, तो आप उनको भी हमारी ऐप से डायरेक्टली परचेज़ कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको PDF चाहिए इसकी, तो आप हमारे चैनल को जाकर Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना, ओके। शुरू करते हैं। और ये PDF जब मिलेगी तो हमारे Sociology की ई बुक अगर आपने परचेज़ करनी है, इस लिंक पे, इस पे क्लिक कर देना, ये क्लिकेबल है, तो आप इस पे जाकर डायरेक्टली लिंक पर पहुंच जाएंगे, आप परचेज़ कर सकते हैं। तो क्वेश्चन देखते हैं पहला, इंडियन नेशनल कांग्रेस कब तैयार हुई, ठीक है, 1880 में, 1885 में, 1890 में या 1900 में, ठीक है। इसका आंसर मैं जल्दी जल्दी बताऊंगा क्योंकि थोड़ा टाइम की कमी है, ठीक है। तो इसका आंसर है गाइस हमारे पास 1885। किसने फाउंड किया? ए ओ ह्यूम, यानी कि एलन ऑक्टेवियन ह्यूम, ये ब्रिटिश सिविल सर्वेंट्स थे, ओके। और बाकी यहाँ पे कुछ लीडर थे जैसे कि दादा भाई नारोजी, उमेश चंद्र बनर्जी एंड सुरेंद्र नाथ बनर्जी, ठीक है। जबकि जब इसका फर्स्ट सेशन हुआ था तो 72 इसके मेंबर्स थे, यानी कि 72 डेलीगेट्स थे, जो कि मैंने आपको कल पढ़ाया था। और फर्स्ट इसके प्रेसिडेंट बनाए गए थे वो उमेश चंद्र बनर्जी, ओके। तो अब आपको बताना है question number 2, first session जो था कांग्रेस का वो कहाँ पर हुआ था? कलकत्ता, मद्रास, बॉम्बे या इलाहाबाद, ठीक है। तो इसका आंसर आपको बताना है। वीडियो को पास कर लीजिए और आंसर कमेंट कर लीजिए, और वीडियो के लास्ट में आपने बताना है कि आपके कितने मार्क्स इस, इस सेशन में आए, ठीक है। तो गाइज इस क्वेश्चन का आंसर है गाइज हमारा फर्स्ट सेशन जो हुआ था बॉम्बे में हुआ था। बॉम्बे में कहाँ पर हुआ था? संस्कृत कॉलेज में हुआ था, ठीक है, जिसको आज, आज मुंबई बोलते हैं। 28 से 31 दिसंबर को 1885 को हुआ था, ठीक है। यहाँ पर 72 डेलीगेट यानी कि 72 मेंबर उस वक्त यहाँ पे इसके रखे गए थे, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका गाइस यहाँ पे, फर्स्ट सेशन जो है किसने यहाँ पर इसको प्रेजाइड किया था? अभी मैंने आपसे पीछे कहा, तो क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर यहाँ पे सारे बच्चे करेंगे कि इसको जो फर्स्ट सेशन जो था कांग्रेस को उसको किसने यहाँ पर प्रेजाइड किया था, इसका प्रेसिडेंट किसे रखा गया था, ठीक है। ऑप्शन दिए आपके सामने guys, Allan Octavian Hume, Dadabhai Naoroji, Surendranath Banerjee and Another option is Womesh Chandra Banerjee. Okay, आपको आंसर करना है क्वेश्चन नंबर थ्री का। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है हमारा। What were the main objectives of the early Congress. जो यहाँ पर अर्ली कांग्रेस थी, यानी कि जो पहले कांग्रेस थी, उसके मेन ऑब्जेक्टिव्स आपको बताने हैं। ऑप्शन ए है complete independence from British rule, promotion of social and religious reforms, constitutional agitation for greater Indian representation in government and all of the above. तो ये भी मैंने आपको पढ़ाया था कि कांग्रेस के क्या-क्या ऑब्जेक्टिव्स थे। अगर आपने मेरी वीडियो अच्छे से देखी होगी तो आप इस क्वेश्चन का आंसर भी कर जाएंगे। इस क्वेश्चन का आंसर है गाइस ऑप्शन नंबर ये देखिए, the early Congress adopted a moderate approach advocating for reform within the British Raj through constitutional like petitions, representation and public meetings. They aim to secure greater representation for Indian in the government, address economic grievances and promote civil, civic, civic, civil liber-, liberties. ठीक है, तो वो ये सारी चीज़ें चाहते थे। ठीक है, ये जो जितने भी हैं हमारे option number A B C D all of the above, इसका आंसर आपका यहाँ पर रहने वाला है। ओके, अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which session of the Congress saw the adoption of the first call for Swaraj? ऐसा कौन सा सेशन हुआ था कांग्रेस का जहां पे स्वराज की फर्स्ट कॉल यहां पर हुई थी? मैंने कल पढ़ाया था आपको वीडियो में, अगर देखी होगी वीडियो तो इस क्वेश्चन का आंसर कर लोगे। ऑप्शन ए है सूरत स्प्लिट, ऑप्शन बी है लखनऊ पैक्ट, कलकत्ता सेशन या मद्रास सेशन। तो कहाँ पे सबसे पहले स्वराज की बात उठी थी, कौन सा सेशन था? तो गाइस सेशन था हमारा 1906 का मद्रास सेशन था, जहाँ पे कांग्रेस की हिस्ट्री का एक यहाँ पर टर्निंग पॉइंट देखने को मिलता है। कलकत्ता सेशन था गाइस 1906 का, ये वाला, सॉरी मैंने मद्रास बोल दिया, कलकत्ता सेशन था। यहाँ पर दादा भाई नारोजी इसको लीड कर रहे थे, जिन्हें grand old man of India भी कहा जाता है। यहाँ पर एक अडॉप्ट स्वराज के लिए रेजोल्यूशन अडॉप्ट किया गया, ठीक है, जो क्या होगा, हम जो इंडियन नेशनल मूवमेंट उसका क्या रहेगा, अल्टीमेट गोल रहेगा, ठीक है। तो ज़्यादा हम डिटेल में यहाँ पर नहीं पढ़ेंगे क्योंकि हमने डिटेल में इस लेसन, लेसन को कल की वीडियो में पढ़ा हुआ है। ओके, तो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, who played a key role in the founding, in founding the Indian National Congress but was not an Indian. तो यहाँ पर किसने एक इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर प्ले किया है जो कि इंडियन नहीं था? Lord Dufferin viceroy of at the time, Allan Octavian Hume या William Weidenberg British politician and congressman या सुरेंद्र नाथ बनर्जी। तो आपको इसका आंसर बताना है। तो इसका आंसर है गाइस हमारे पास option number B, Allan Octavian Hume. ये retire, retired British civil servant थे जो कि यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल यहाँ पर प्ले करते हैं। देखते हैं अपना next question, which prominent Indian leader was known as the grand old man of India and advocated economic drain theory during the early Congress sessions. ठीक है, जिन्होंने यहाँ पर इकोनॉमिक ड्रेन थ्योरी भी दी, जिन्हें grand old man of grand old man of India के नाम से भी जाना जाता है। अभी मैंने आपसे कहा दादा भाई नारोजी, आपने अभी सुन लिया होगा मेरे मुंह से, क्योंकि अभी मैंने एक दो क्वेश्चन पहले आपको कहा कि Dadabhai Naoroji grand old man India, India भी कहा जाता था। क्यों कहा जाता था? क्योंकि वो बड़ी दाढ़ी शाढ़ी रखते थे, तो जिससे उनको लगता था कि ये बहुत ही वो है। और इन्होंने यहाँ पर ड्रेन थ्योरी ऑफ इंडिया के बारे में भी कहा क्योंकि जो हमारी वेल्थ जो इंडिया से वो बाहर जा रही थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं guys, which session of the Congress witnessed the introduction of the concept of Swadeshi, use of indigenous products as a political strategy. ये भी मैंने कल आपको पढ़ाया था, क्योंकि अगर आपने, मुझे लगता है कि आप हमारी वो वीडियो नहीं देखी होगी, देखी है तो जाकर देख लो यार, नहीं देखी है तो देख लो, नहीं देखी है तो आप क्वेश्चन का आंसर तो आज ईजिली कर लेंगे, ठीक है। सेशन का, कांग्रेस का ऐसा कौन सा सेशन हुआ जहाँ पे स्वदेशी जो है हम अपना पहनेंगे, ठीक है, हम बाहर वाला नहीं पहनेंगे, हम खादी पहनेंगे, एज अ पॉलिटिकल स्ट्रेटजी इसको, इसको अडॉप्ट किया गया, इंट्रोड्यूस किया गया। Madras session 1887, Bombay session 1885, Calcutta session 1901 and Banaras session 1905, ठीक है। अगर आपको पता होगा तो आप बता देंगे। इस क्वेश्चन का आंसर है गाइस बनारस सेशन जो 1905 में हुआ था, ठीक है। गोपाल कृष्ण गो-, गोखले जी इसको क्या कर रहे थे, लीड कर रहे थे, ठीक है, जहाँ पे फॉर्मल अडॉप्शन की गई थी स्वदेशी को एक पॉलिटिकल टूल की तरह, किसके अगेंस्ट, ब्रिटिश रूल के अगेंस्ट, ओके। चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। कौन कांग्रेस का ऐसा कौन सा सेशन हुआ जहाँ के एक मेजर इंटरनल रिफ्ट देखने को मिला moderate and economic, uh, extremist factions में, ठीक है, जहाँ से एक टेम्परेरी स्लिप स्प्लिट माना जाता है उसको, जहाँ से हमारी कांग्रेस जो है दो यहाँ पर फै-, फैक्ट्स में डिवाइड हो जाती है, एक हमारा होता है मॉडरेट, एक हमारा होता है एक्सट्रीमिस्ट, ठीक है। अगर आपने कल वाली वीडियो देखी है ना, सारे क्वेश्चन वहीं से मैंने उठाए हुए हैं, तो आप इस क्वेश्चन का आंसर कर देंगे। सूरत स्प्लिट, बॉम्बे सेशन 1885 या कलकत्ता सेशन या हमारा है मद्रास सेशन, ठीक है। तो आपको बताना है कहाँ पर ये हुआ था। तो गाइस ये सूरत सेशन हुआ था, तो अगर आपने अच्छे से ऑप्शंस को पढ़ा होता ना, इस क्वेश्चन का आंसर भी आपने कर लेना था। देखिए यहाँ पर लिखा ही हुआ है सूरत स्प्लिट, ठीक है, होना चाहिए था सूरत सेशन। तो कभी-कभी एग्जामिनर, जैसे मैंने आपको कभी-कभी मैं क्या, मैं क्या पूछता हूँ, क्वेश्चन में ही आपका आंसर दे देता हूँ, ठीक है। वैसे भी एग्जामिनर पूछता है तो आपको क्वेश्चन को बड़े ध्यान से पढ़ना होता है। यहाँ पे क्या हुआ था, नाइनटी एट, नाइन हंड्रेड सेवन में सूरत सेशन जब हुआ था, जहाँ पे स्प्लिट देखने को मिला था कांग्रेस में, क्योंकि उनके आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस थे मॉडरेट्स और एक्सट्रीमिस्ट के बीच में, ठीक है। मॉडरेट हो गया नरम दल, एक्सट्रीम मॉडरेट हो गया गाइस हमारे पास नरम दल, तो एक्सट्रीमिस्ट हो गया हमारे पास गरम दल, ठीक है। नरम दल और गरम दल दो दल थे। तो जो मॉडरेट्स थे वो कहते थे कि हम पिटीशन करेंगे, प्रेयर करेंगे, ठीक है, हम पिटीशन करेंगे, प्रेयर करेंगे, वो हमारी बातें मान लेंगे, ओके। लेकिन उसके बाद एक्सट्रीमिस्ट जो थे, इनको लीड कर रहे थे तिलक, घोष, ठीक है, इन्होंने क्या मेथड अपनाए, रेडिकल मेथड अपनाए, जैसे कि स्वदेशी एंड बाइकॉट मूवमेंट्स, ओके। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which act of the Indian British government sparked wide separate anger and led to the call for Swaraj by Congress. ऐसा कौन सा सेशन हुआ, किसका, कौन सा एक्ट आया ब्रिटिश गवर्नमेंट का जिससे बहुत ज़्यादा गुस्सा फैल गया, ठीक है, और जिन्होंने, अ, जिससे कांग्रेस वालों ने क्या कर दिया, स्वराज की मांग कर दी। Councils Act 1892, Partition of Bengal 1905, Government of India Act 1909 and Rowlatt Act of 1919। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का आंसर है गाइस हमारे पास कन्वर्जन पार्ट द कंट्रोवर्सी जब पार्टीशन ऑफ बंगाल कर दी गई 1905 में, ठीक है, बंगाल को यहाँ पर क्या कर दिया गया, इसकी पार्टीशन कर दी गई, ठीक है, बाय द ब्रिटिश के द्वारा, जहाँ से मतलब कि उनकी जो स्ट्रैटेजी थी ना वो इंडिया को वीक करने की थी, इंडिया को कमज़ोर करने की उनकी स्ट्रैटेजी थी, जहाँ से हम इंडिया को क्या करेंगे, वीक करेंगे। कैसे करेंगे, उन लोगों को यहाँ पर डिवाइड करेंगे, डिवाइडेड रूल पॉलिसी चलाएंगे, ठीक है। उन्होंने इसलिए यहाँ पर पार्टीशन ऑफ बंगाल यहाँ पर कर दिया। तो उसके बाद जो यहाँ पर स्वराज का अडॉप्शन किया गया, हम यहाँ पर हमें कंप्लीट स्वराज चाहिए। 1906 कलकत्ता सेशन में ये, ये बात करी गई थी कि हमें कंप्लीट, अब हमारा अल्टीमेट गोल जो रहेगा वो रहेगा हमारा स्वराज। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, which British official served as the president of the Indian National Congress for the for a brief period. कौन सा ब्रिटिश ऑफिशियल जो है उसने कांग्रेस का प्रेसिडेंट रहा है छोटे टाइम के लिए? Lord Curzon, Lord Bufferin, William Wedderburn या जॉर्ज यूल। तो मैंने कल की वीडियो में पढ़ाया था कि फर्स्ट ब्रिटिश जो, जो प्रेसिडेंट रहे हैं हमारे, जो कौन थे, जिनका नाम था जॉर्ज यूल, मैंने कल आपको पढ़ाया भी था, ठीक है। अब ज़्यादा हम डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि मैंने पहले ही कहा कि आज थोड़ी कमी है टाइम की, तो हम इस क्वेश्चन को, इस वीडियो को थोड़ा जल्दी ख़त्म करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which leader within the early Congress advocated for social reform alongside political objectives? Dadabhai Naoroji, Firoz Shah Mehta, Surendranath Banerjee या सुब्रमण्यम अय्यर। तो ऐसा कौन सा लीडर जो है आपको अर्ली कांग्रेस में देखने को मिलेगा जिसने पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव के साथ साथ सोशल रिफॉर्म में भी अपना रोल निभाया है, ठीक है। इस क्वेश्चन का आंसर है option number D, Subramaniam Iyer. Okay, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which session Shah saw the debate on constitutional method versus mass mobilisation gain prominence. तो यहाँ पर कौन सा ऐसा सेशन आया जहाँ पे कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड के ऊपर डिबेट देखने को मिली वर्सेस मास मोबिलाइजेशन, ठीक है। गे ऑप्शंस आपके सामने, Bombay session, Allahabad session, Madras session या कलकत्ता सेशन। इस क्वेश्चन का आंसर आपको बताना होगा। तो गाइस इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास option number C, Allahabad session. Allahabad session में आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिली, ठीक है। ये सेशन यहाँ पे डिबेट हुई किसके बीच में, मॉडरेट जैसे कि हमारे के फिरो, फिरोज शाह मेहता थे, ठीक है। उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये माना कि हम कॉन्स्टिट्यूशनल मेथड से यहाँ पर करेंगे, प्रेयर करेंगे, उनको उनको बोलेंगे तो हमारी बात मान लेंगे, ठीक है। और दूसरी साइड जो थे, दूसरी साइड जो थे गाइस वहाँ पर ये, वहाँ पर कौन थे, दूसरी साइड कौन थे? गोपाल कृष्ण गोखले थे। ठीक है, चलिए अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। तो देखते देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which resolution mark the shift in the Congress attitude. तो कौन सा ऐसा सेशन आया जहां पे कांग्रेस के एटीट्यूड का, कांग्रेस का एटीट्यूड देखने को मिला toward the Indian free, Indian press? Freedom of press 1886, vernacular press act protest 1898, Swadeshi resolution 1905 and Morley Minto reforms 1909। तो आपको इसका आंसर बताना होगा कहाँ से कांग्रेस का एटीट्यूड जो है इंडियन प्रेस की तरफ उनका झुकाव हुआ। इस क्वेश्चन का आंसर है गाइस हमारे पास option number B, that is vernacular press protest act 1898। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं। Which prominent Muslim leader was elected as the first Muslim president of the Congress? इसका आंसर सबको पता ही होना चाहिए क्योंकि इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ही बन जाता है। फर्स्ट मुस्लिम प्रेसिडेंट कौन थे इंडियन नेशनल कांग्रेस के, आपको बताना है। Syed Ahmad Khan, Badruddin Tyabji, option number C Mohammad Ali Jinnah and option number 4 Abul Kalam Azad. ठीक है, तो इस क्वेश्चन का गाइस आंसर है हमारे पास बदरुद्दीन तैयब जी। जब हमारा थर्ड सेशन हुआ था, याद रखिएगा जब थर्ड सेशन हुआ था 1887 में, उस वक्त इनको बनाया गया था प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, यही प्रेजाइड कर रहे थे उस सेशन को। ओके, क्वेश्चन नंबर 16 है हमारे पास, which leaders fiery speeches and advocacy for boycott help shape the rise of the extremist faction. कौन से लीडर की ऐसी स्पीच यहाँ पर आई, गरम गरम स्पीच आई, ठीक है, और जिन्होंने कहा कि हम क्या करेंगे, यहाँ पर बॉयकाट करेंगे, जहाँ से हमारी एक्सट्रीमिस्ट फैक्शन के राइज देखने को मिला, एक्सट्रीमिस्ट फैक्शन वहाँ से देखने को मिला। गंगाधर तिलक, रास बिहारी घोष, गोपाल कृष्ण गोखले या दादा भाई नारोजी। इस क्वेश्चन का गाइस आंसर है हमारे पास बाल गंगाधर तिलक। ठीक है, लाल बाल पाल को तो आप, आप, आपने उनका नाम सुना ही होगा। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which British politician and journalist supported the Indian national movement and served as a president of the Congress? कौन सा ऐसा ब्रिटिश पॉलिटिशियन था और जर्नलिस्ट था जिसने यहाँ पर इंडियन नेशनल मूवमेंट को यहाँ पर सपोर्ट किया और as a president of Congress भी उसने सर्व किया है? Allan Octavian Hume, William Wedderburn, George Yule या लॉर्ड डफरिन। तो एज अ प्रेसिडेंट यहाँ पर कौन रहा है? अभी हमने डिस्कस किया कि वो रहे थे गाइज यहाँ पर George Yule. Okay, sorry George Yule जो थे, लेकिन यहाँ पर जर्नलिस्ट नहीं थे। ठीक है, इसका आंसर होगा विलियम वेडरबर्न। ओके, और ये 1901 में, 1901 में यहाँ पर इन्होंने क्या किया है, सेशन को भी क्या किया है, प्रेजाइड किया है। क्वेश्चन नंबर 18 है, which event marked a significant setback for the early Congress and highlighted the limitation of the constitutional agitation? Option आपके सामने Ilbert bill controversy, Surat split, partition of Bengal या मॉर्ली मिंटो रिफॉर्म्स। तो कौन सा ऐसा इवेंट यहाँ पर हुआ जहाँ पे अर्ली कांग्रेस को यहाँ पर सेटबैक देखने को मिला, ठीक है, एक सदमा देखने को उनको मिला। तो गाइस ये था हमारा इलाहाबाद सेशन, नहीं नहीं नहीं, ये किसी दूसरे का ही आंसर आ गया यहाँ पे।
इस क्वेश्चन का आंसर है गाइस हमारा सूरत स्प्लिट 1907। ओके, तो यहाँ पर थोड़ा मिस्टेक हो गया था। बढ़ते हैं इस वीडियो के इस लास्ट क्वेश्चन की ओर। Which session witnessed the adoption of a resolution demanding increased Indian representation for the Viceroy's Council? तो ऐसा कौन सा सेशन हुआ जहाँ पे एक रेजोल्यूशन लाया गया, जहाँ पे ये बताया गया कि हमें कि वाइसराय की काउंसिल में इंडिया की रिप्रेजेंटेशन को यहाँ पर बढ़ाना चाहिए। Bombay session, Allahabad session, Calcutta session या अमृतसर सेशन। तो गाइस इस क्वेश्चन का आंसर है हमारे पास इलाहाबाद सेशन, जो कि 1893 में हुआ। ठीक है, यहाँ पर रेजोल्यूशन पा-, पास किया कि जो वा-, वाइसराय की काउंसिल है वहाँ पे इंडिया के रिप्रेजेंट-, रिप्रेजेंटेशन को बढ़ाना चाहिए। ठीक है, तो this all about today's video. तो गाइस जल्दी में वीडियो बनाई गई, ज़्यादा एक्सप्लेन नहीं कर पाया। एक्सप्लेन मैं खुद भी नहीं करता हूँ, क्यों नहीं करता हूँ, क्योंकि एक्सप्लेन आपको मैंने थियरी वाले पार्ट में करवाया होता है। ठीक है, तो क-, ख़त्म करते हैं वीडियो का। Thank you, God bless you all and जय हिंद।